हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे Facebook ads copy के बारे में। Ad copy क्या होती है और कैसे आपकी एड की परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकती है। एक अच्छी Facebook ads के अंदर दो चीज़ें सबसे इम्पोर्टेंट होती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी फेसबुक एड अच्छे से परफॉर्म करे, कन्वर्ट करे, अच्छी लीड आए, या फिर कोई भी जो एक्शन आपका लैंडिंग पेज के ऊपर लोग जाएँ या फिर कोई आपका प्रोडक्ट परचेज करें, उन सभी के लिए दो चीज़ें सबसे ज़रूरी है। जो फर्स्ट सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है आपकी Ad copy, यानी कि यूज़र्स को दिखाई क्या देगा। यहाँ पे टेक्स्ट है, फ़ोटो है, कॉल टू एक्शन है, ये सारी चीज़ें हमारी Ad copy के अंदर आती हैं। अगर आपकी Ad copy अच्छी है तो फिर आपकी लीड कन्वर्ट होने के काफ़ी चांसेस हैं। और जो दूसरी चीज़ है वो है ऑडियंस। अगर आपकी ऑडियंस अच्छी है और Ad copy अच्छी है, दोनों इसके लिए आपको इक्वल इंपॉर्टेंस रखती हैं, दोनों बहुत ही ज़रूरी हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम बात करेंगे Ad copy के बारे में और ऑडियंस रिसर्च के बारे में मैं बात करूंगा आने वाली वीडियोस में। तो इस वीडियोस में मैं आपको कुछ थ्योरेटिकल चीज़ें बताऊंगा और कुछ उन्हीं को आप प्रैक्टिकल चीज़ें बताऊंगा। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनको इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि कौन सा एग्जाम्पल या फिर कौन सी चीज़ें आपको कहाँ पे ध्यान रखनी चाहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक ऐसी Ad copy बनानी है जो कि कन्वर्ट करे। अब Facebook ad copy बनाने से पहले आपको तीन चीज़ें हैं वो ज़रूरी हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। जो पहली चीज़ है वो है आप, आपका ऑफ़र, यानी कि आप कस्टमर को क्या ऑफ़र कर रहे हैं। दूसरी चीज़ है कस्टमर को उससे क्या बेनिफिट है, आपको पेन पॉइंट्स और बेनिफिट के ऊपर फोकस रखना है। और तीसरा है यूज़र का एक्शन, यानी कि यूज़र क्या एक्शन लेगा, यूज़र को करना क्या है वो ऐड देखने के बाद में। अब हम आगे आते हैं, जो एक Facebook ad copy है वो चार चीज़ों से मिलकर बनती है। प्राइमरी टेक्स्ट यानी कि मेन Ad copy, और उसके उसके अंदर ही एक सब पॉइंट बना रखा है मैंने 42 लेकर 90 करेक्टर, यानी कि जो फर्स्ट जो इंप्रेशन होता है, यानी कि जो हमारे पहले जो करेक्टर हैं जो यूज़र को सबसे पहले दिखाई देते हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद आती है इमेज, उसके बाद आती है कॉल टू एक्शन हेडलाइन और डिस्क्रिप्शन हेडलाइन, और उसके बाद है डिस्प्ले लिंक और हमारा कॉल टू एक्शन बटन। इनको अगर मैं प्रैक्टिकल आपको दिखाऊं, अब हम यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे सबसे ऊपर पेज का नेम है और उसके बाद में कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। ये जो टेक्स्ट है हमारा, ये हमारा Ad copy के अंदर आएगा। और उसके बाद है इमेज, और उसके बाद में है ये हमारा कॉल टू एक्शन हेडलाइन है, और इसके नीचे है कॉल टू एक्शन हेडलाइन का डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे है कॉल टू एक्शन बटन। ये एक हमारी Ad copy है। अब ये यहाँ पे कंप्लीट दिखाई दे रहा है, लेकिन जब भी यूज़र ओपन करता है स्टार्टिंग में तो उसको सिर्फ स्टार्टिंग के कुछ कैरेक्टर्स ही दिखाई देते हैं। अगर आपको यहाँ पे प्रीव्यू दिखाऊं तो यहाँ पे अगर इसको हम एक्सपेंड करते हैं, आपने ऑलरेडी लीड जनरेशन बनानी आती होगी या फिर जो एड कैंपेन है वो आपको चलाना आता होगा।
और ये देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट कैरेक्टर है वो हमारे सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में सी मोर का बटन आ जाता है। सेम अगर हम डेस्कटॉप न्यूज़ फीड में देखें तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही हमें दिखाई देगा, यानी कि जो फर्स्ट कैरेक्टर्स हैं हमारे वो सबसे इंपॉर्टेंट है। हमें यहाँ पे यूज़र की अटेंशन को ग्रैब करना है ताकि वो सी मोर जो बटन है उसके ऊपर क्लिक करे और हमारी कंप्लीट ad copy को रीड करे। अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं, पहली है हमारी ad copy और दूसरा है इमेज। इमेज के अंदर भी हमारा कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है। इमेज की क्वालिटी है वो भी इंपॉर्टेंस रखती है और इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अब आगे हम कुछ पॉइंट्स को कवर करते हैं जो आपको इमेज की हेडलाइन, कॉपी और कॉल टू एक्शन बटन, इन सभी चीज़ों को बनाने में आपकी हेल्प करेंगी। जो सबसे पहली जो हमारी चीज़ है वो है हमारी ऑडियंस। आपको ऑडियंस, जो आपकी ऑडियंस है, जैसे कि मान लो यहाँ पे मैं रियल इस्टेट की एड बना रहा हूँ और जो हमारा फ्लैट है वो है 25 लाख का, तो हमें एक ऐसी ऑडियंस के लिए हम ad copy लिख रहे हैं जिनका बजट 25 लाख का है और जो जिनको टू बी एच के चाहिए, तो यानी कि वो एक स्मॉल फैमिली है। इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। तो हम उसी के अकॉर्डिंग हम अपनी ad copy लिखेंगे। अगर मान लो हम बड़ी फैमिली को हम टारगेट करना चाहते हैं जो कि फोर बी एच के या फिर थ्री बी एच के इस टाइप से वो लेंगे और वो थोड़ा सा कॉस्टली भी होगा, तो हमें उसी टाइप से अपनी ad copy को लिखना है। यानी कि हमें डिफरेंट पीपल के लिए डिफरेंट ad copy हम लिख सकते हैं और अलग-अलग एड बना सकते हैं। अब जो दूसरे नंबर पे आती है वो है एड की लैंग्वेज। हमें जो एड की लैंग्वेज है उसका हमें बहुत ही ध्यान रखना है। जो हमारे यूज़र स्पीक करते हैं या फिर जो समझते हैं, हमें उसी लैंग्वेज का यूज़ करना है। आपको ये कभी नहीं सोचना है कि आप हिंदी में ऐड बनाएंगे या फिर इंग्लिश में बनाएंगे, या फिर आप दोनों को मिक्स भी कर सकते हैं, जो यूज़र को अच्छी तरह समझ में आए। हमारा सिर्फ एक ही पर्पज़ है, यूज़र को वो चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। अब यहाँ पे मैंने क्या कर रखा है, मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज को मिक्स करके ये ऐड बना रखा है। जो तीसरे नंबर पर ज़रूरी चीज़ है वो है इंपॉर्टेंट बुलेट पॉइंट्स। आपको जो चीज़ें हैं, अब जैसे मैंने यहाँ पे क्या है काफ़ी सारे पॉइंट्स बना रखे हैं कि ये सेक्टर 89 सबसे तेज़ी से विकसित होने वाला एरिया है, ऐसे ये एन एच या फिर द्वारका एक्सप्रेसवे है, एन एच एट के नज़दीक है, एयरपोर्ट्स के नज़दीक है, ऐसे ही काफ़ी सारे पॉइंट्स बना रखे हैं। होम लोन की सुविधा उपलब्ध है और भी काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कि यूज़र अब क्या है, अगर मान लो आपने बोरिंग कॉपी लिख दी, एक सिंपल एक पैराग्राफ लिख दिया, तो मोस्टली चांसेस हैं कि यूज़र उसको नहीं रीड करेगा। अब यहाँ पे अलग-अलग उसको दिख रहे हैं सारी चीज़ें, तो वो तुरंत उसे रीड कर लेगा। इसलिए आपको बुलेट पॉइंट्स के अंदर चीज़ों को कवर करना है। उससे अगला पॉइंट है हमारा कैची वर्ड और शॉर्ट सेंटेंस। यहाँ मैं आपको बता दूं कि जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है हमारे शब्द। सब कुछ जो खेल है वो शब्दों का है। हमें सही वर्ड सही टाइम और सही जगह के ऊपर यूज़ करने हैं। आपको कौन सा वर्ड, जैसे कि यहाँ पे ये अफोर्डेबल है, ये मैंने इसको हाईलाइट करके लिखा हुआ है, अफोर्डेबल हाउसिंग फ्लैट्स, यानी कि ये उस ऑडियंस को कैटर कर रहा है।
ऐसे ही है two B H K at twenty five lakh. ऐसे ही अगर हम यहाँ पे ad copy के अंदर बात करें तो यहाँ पे क्या है, हमने कैची वर्ड्स लिखे हैं और एक शॉर्ट सेंटेंस, यानी कि आपको वन लाइन या फिर टू लाइन के सेंटेंस लिखने हैं। ज़्यादा लंबे जो पैराग्राफ होते हैं उनको यूज़र रीड नहीं करता। उससे आगे कुछ कैची वर्ड्स लिखे हुए हैं मैंने। फ्री है, सीजनल ऑफर है, लिमिटेड टाइम डील है, एक्सक्लूसिव है, लग्जरी है, अफोर्डेबल है। ऐसे ही और भी काफ़ी सारे आपकी इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री ये अलग अलग वर्ड हो सकते हैं। और उसके बाद है ट्रस्ट अथॉरिटी ब्रांड इमेज। तो आपको जो आपकी ad copy है उसके अंदर आपको ट्रस्ट शो करना है और जो अथॉरिटी है वो शो करनी है और आपकी जो ब्रांड इमेज है वो आपको बनानी है, क्योंकि उसी से यूज़र परचेज करेगा या फिर आपको लीड देगा। इन सभी चीज़ों को हम जो आने वाले एग्जाम्पल्स हैं, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं, इन सभी में इन चीज़ों को हम देखेंगे कि किसने कैसे क्या यूज़ कर रखा है। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो पाएंगी। अब उसके बाद में आते हैं वैल्यू, इमोशन और स्टोरी टेलिंग। अब आपको जो ad copy है उसके अंदर आपको वैल्यू देनी है, आपको बेनिफिट बताने हैं और इसके साथ ही आपको इमोशन का भी ध्यान रखना है, क्योंकि हम जो एड है वो ह्यूमन बीइंग को दिखा रहे हैं, जिनको हम एड दिखा रहे हैं वो इमोशनल हैं। जो भी कोई भी बंदा डिसीजन लेता है वो इमोशन के बेस के ऊपर लेता है, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। हम जो अपना एड है उसको स्टोरी टेलिंग के ऊपर भी दिखा सकते हैं। अब अब जैसे आप मान लो आपने कोई भी एड देखे होंगे, यूट्यूब के ऊपर देखे हैं, फिर टीवी के अंदर देखे हैं, तो उसमें काफ़ी सारी एक स्टोरी टेलिंग होती है। मोस्टली जो एड होते हैं वो स्टोरी टेलिंग वे में बताते हैं, चाहे वो शॉर्ट एड हो या फिर एक लॉन्ग एड है। तो इस चीज़ का भी आपको आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जैसे ही आप लिखेंगे तो आपको स्टोरी टेलिंग वे में भी लिख सकते हैं आप, ये भी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद है न्यूमेरिकल डाटा और स्टैट्स। आपको न्यूमेरिकल डाटा यूज़ करना है, क्योंकि जो नंबर्स होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं हर किसी को। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जैसे मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ट्वेंटी मिनट, या फिर अगर हम कुछ और वर्ड देखें नाइन्टी परसेंट, ऐसे ही है फिफ्टीन टू फिफ्टी मिनट। तो ये आप न्यूमेरिकल और जो डाटा स्टेट्स है वो यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद है इमोजी और बोल्ड टेक्स्ट। अब क्या है, मान लो अगर आपकी ad copy लंबी है तो उसको आपको अलग से चीज़ों को हाईलाइट करने के लिए बोल्ड टेक्स्ट और इमोजीज की ज़रूरत पड़ेगी। इमोजीज क्या है? इमोजी जैसा कि आपको वर्ड से ही पता लग रहा है, इनसे क्या है हम इमोशन पता लगता है। ऐसे ही आपको अलग अलग इमोजी यूज़ करने हैं। जैसे यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में यूज़ किया एक होम का इमोजी, उसके बाद में है हैंड का इमोजी। ये सिंबल कर रहा है कि ये एक स्पेशल फीचर है ऐसे। उसके बाद में है अट्रैक्टिव कॉल टू एक्शन। जो हमारा कॉल टू एक्शन हेडलाइन है वो अट्रैक्टिव होनी चाहिए और डायरेक्ट यूज़र को कॉल टू एक्शन यानी कि क्लिक करने के लिए उसको इंस्पायर करना है हमें। यहाँ पे मैंने लिखा है जानकारी के लिए गेट ऑफर पर क्लिक करें, यानी कि आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यूज़र ने ऐड देखी, पता लग गया इंटरेस्टेड है और उसे ये फ्लैट चाहिए या फिर उसे जो ये प्रोडक्ट हम दिखा रहे हैं वो कोई भी प्रोडक्ट यहाँ पे हो सकता है, उसको ये चाहिए तो वो गेट ऑफर या फिर लर्न मोर या फिर बाई नाउ के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेगा। अब आगे है keep it short versus long ad copy. अब काफ़ी जो ad copy हैं, जैसे अगर मैं इस ad copy की बात करूं तो ये काफ़ी शॉर्ट है, तो और जो मैंने लिखी है ये काफ़ी लॉन्ग है। तो इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा कि आपकी इंडस्ट्री और आपके अकॉर्डिंग कौन सी ad copy काम करती है, वो आपको खुद एक्सपेरिमेंट करके देखना पड़ेगा। काफ़ी सारी ad copy ऐसी होती हैं जो छोटी काम करती हैं। अब जैसे यहाँ हम एयरबीएनबी की देखें तो ये जो ad copy है ये बिल्कुल शॉर्ट है। यहाँ पे इन्होंने क्या है, जो इनका मेन प्रोडक्ट है वो है यहाँ पे इन्होंने इमेज के अंदर दिखा रखा है और जो उसकी फैसिलिटी है नाइन्टी सिक्स डॉलर के अंदर क्या क्या मिलेगा वो यहाँ पे इन्होंने हेडलाइन के अंदर लिखा हुआ है और डायरेक्ट कॉल टू एक्शन है बुक नाउ, अभी बुक करें। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आपकी अगर ज़रूरत है, आपको लग रहा है कि लॉन्ग ad copy काम करेगी तो आपको उसको लिखना है। और उसके बाद में है टेस्टिंग, आपको टेस्ट करके चीज़ों को देखना है। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि कुछ एड कॉपीज़ हैं जो मैंने यहाँ पे लिख रखी हैं। तो यहाँ पे जो ये ऐड है ये है कैरासोल ऐड, आप ये देख सकते हैं, पता नहीं ये कौन सी कंपनी की ऐड है। और यहाँ पे इन्होंने इमोजी भी यूज़ किया है और एक शॉर्ट ad copy लिखी है और यहाँ पे एक स्टोरी टेलिंग के थ्रू ये चीज़ें दिखा रहे हैं। ये देखिए, पहली इमेज में ऐसे है, दूसरी में ये सेम जो एक इमेज है उसको इन्होंने दो तीन पार्ट के अंदर डिवाइड कर रखा है। इसको हम कैरासोल ऐड बोलते हैं। अगर मैं आपको बताऊं, फेसबुक के अंदर जो ऐड होती हैं वो हमारी ऐड के जो फॉर्मेट होते हैं वो मेनली दो टाइप के हो सकते हैं। एक तो है फोटो वीडियो, वीडियो ऐड भी काफ़ी अच्छी परफॉर्म करती हैं। और जो उसके बाद में आता है कैरासोल या फिर स्क्रोलेबल स्लाइड्स, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये वाली ऐड, या फिर यहाँ पे जो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रही है हम दाएं या बाएं स्क्रॉल कर सकते हैं उस चीज़ को। काफ़ी सारे अलग अलग, अब जैसे मान लो हम किसी घर की ऐड चलाते हैं तो वहाँ पे हम बेडरूम है वो अलग दिखा सकते हैं, बाथरूम है वो अलग दिखा सकते हैं, किचन एरिया है वो अलग दिखा सकते हैं, आउटसाइड का व्यू है वो एक अलग फोटो में दिखा सकते हैं। तो वो यूजर स्क्रॉल करके उनको देख लेगा। सेम ऐसे ही मान लो अगर शॉपिंग के लिए हम ऐड चलाते हैं तो वो हम स्क्रॉल, जो यूजर है वो स्क्रॉल करके देख लेगा। ये चीज़ भी आपकी ad copy का पार्ट होती हैं। अब हम नेक्स्ट फोटो के ऊपर आते हैं। ये आपने ऑलरेडी हमने देख लिया एयरबीएनबी की। नेक्स्ट ad copy है Nike की। तो इन्होंने जो मोस्टली जो फोकस किया है, इनका फोकस है फोटो के ऊपर। जैसा कि आप देख सकते हैं इन्होंने फोटो ऐसी डिजाइन की है कि ये यूजर को अट्रैक्ट करे। डायरेक्ट कॉल टू एक्शन है, बिल्कुल स्मॉल है। ऐसे ही सेम ऊपर इन्होंने हेडलाइन जो टेक्स्ट लिखा है, जो प्राइमरी टेक्स्ट है वो भी इन्होंने बिल्कुल स्मॉल और सिंपल लिखा है। ऐसे ये बातें नेक्स्ट ऐड के ऊपर। ये है Hootsuite की ऐड। इन्होंने क्या है, काफ़ी सारी चीज़ें एक ऐड के अंदर ही कर रखी हैं। ये जो फोटो है कन्वर्जन हब नाम की एक वेबसाइट है, उसने बना रखी है। तो हम यहाँ पे इसको देखते हैं। जो पहली लाइन है start saving time on social, ये है इमोशनल बेनिफिट, यानी कि ये बेनिफिट दिखा रही है। जो हमें ध्यान रखना है कि हमारा प्रोडक्ट क्या है और उससे यूजर को बेनिफिट क्या होगा, वो उस वहाँ पे जो हमारा कॉल टू एक्शन है वो क्यों लेगा। उसके बाद में है manage all your social network from one simple dashboard. ये इन्होंने एक फीचर बताया है जो एक आप सारे जो अपने सोशल मीडिया के चैनल हैं वो एक नेटवर्क वो एक डैशबोर्ड से आप मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद में जैसा आप यहाँ पे फ़ोटो यूज़ कर रखी है, ये एक स्माइली स्माइल करते हुए और एक हैप्पी फ़ोटो है, जिसे पता लग रहा है कि आप इस जो हमारा ये प्रोडक्ट है Hootsuite का, इसको लेने के बाद में आप हैप्पी फील करोगे। और यहाँ पे इसने हेडलाइन लिखी है इन्होंने फ्री थर्टी डे ट्रायल, यानी कि ये एक हुक है, इसको आप एज ए हुक भी यूज़ कर सकते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन इन्होंने लिखा है no risk it's free to try, आप फ्री में ट्राई कर सकते हैं। और उसके बाद में है join ten million plus professionals, ये क्या है, एक सोशल प्रूफ है, यानी कि जो हमने एक फैक्टर देखा था अथॉरिटी और ट्रस्ट वाला, यहाँ पे क्या इन्होंने अथॉरिटी, ट्रस्ट और ब्रांड की इमेज बनाई है कि 10 मिलियन जो लोग हैं वो ऑलरेडी इस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट ऐड के ऊपर। ये हमारी ऐड है कैरासोल ऐड। ये इस तरह की ऐड भी काफ़ी अच्छी परफॉर्म करती हैं। जैसे यहाँ पे क्या फोर रीज़न है, first reason, second reason, third reason और यहाँ पे कॉल टू एक्शन। इस तरह की जो चीज़ें हैं ये भी आपकी ad copy के अंदर आएंगी। जो हेडलाइन है वो भी आपको अट्रैक्टिव लिखनी है। अब आते हैं हम लास्ट एग्जाम्पल के ऊपर। यहाँ पे इन्होंने क्या एक स्टोरी टेलिंग वे में बता रखा है। जैसा आप ऊपर देखेंगे हे यू, यहाँ पे इन्होंने जो फर्स्ट लाइंस हैं उनके ऊपर स्टोरी टेलिंग के अंदर बता रखी हैं वो चीज़ें। उसके बाद में इमोजी भी यूज़ कर रखी हैं और बेनिफिट भी बता रखा है। और इसके साथ ही इन्होंने सोशल प्रूफ भी दे रखा है, हेल्प मी रीच थर्टी थाउजेंड। इन्होंने क्या थर्टी थाउजेंड जो पीपल है उनको सेम स्ट्रेटजी के साथ में रीच किया, वो चीज़ आप देख सकते हैं। ऐसी जो फोटो है सेम इन्होंने यूज़ किया है, एक हैप्पी फ़ोटो यूज़ किया है, ये यूज़र, यूज़र को हैप्पी फील होगा। उसके बाद में क्या मिलेगा यूज़र को, फ्री वर्कशॉप। ऐसे ही उसको बेनिफिट क्या होगा, get more traffic with Pinterest, Pinterest के साथ उसको ज़्यादा traffic मिलेगा। यहाँ पे आप हेडलाइन देख सकते हैं, ये भी एक सिंपल लिखी हुई है और डायरेक्ट यूज़र को अप्रोच कर रही है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको एक ad copy बनाते टाइम ध्यान रखने हैं। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो आप वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके कोई भी सजेशन या फिर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।